हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। जैसे ही vacancy का नया नोटिफिकेशन जारी होता है किसी भी राज्य की शिक्षक भर्ती का, आप लोगों तक वीडियो पहुंचाया जाता है। नवोदय विद्यालय शिक्षक भर्ती का नया विज्ञापन 14 मई 2024 को जारी किया गया है, जिसमें आठ राज्यों से vacancy आई है। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की vacancy है। 42,250 पीजीटी के टीचर्स की सैलरी रहेगी। बहुत सारे विषयों में vacancy है, लगभग 30 विषयों में vacancy है। टीजीटी की पोस्ट है जिसमें 40,625 सैलरी है। काउंसलर की पोस्ट के लिए 44,900 सैलरी है। फीमेल स्टाफ नर्स की भी vacancy है और भी जो है कई पोस्ट हैं। तो चलिए देख लेंगे नोटिफिकेशन कहाँ से जारी किया गया है और वो आठ राज्य कौन-कौन से हैं और जितने भी स्टेट हैं सभी राज्यों के कैंडिडेट इन आठ राज्यों में अगर APPLY करना चाहेंगे तो बिल्कुल APPLY कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को सब्जेक्ट दिखा देती हूँ तीस विषयों में जो vacancy जारी की गई है। पीजीटी में सबसे पहले देखें, इंग्लिश की vacancy है, हिंदी की vacancy है, बायोलॉजी की, physics, chemistry, mathematics, history, geography, economics, commerce, computer science, physical education teacher. तो बारह विषय ये पीजीटी के हैं। उसके बाद टीजीटी के देखें, हिंदी है, इंग्लिश है, मैथ्स है, science, social science, Assamese, Bengali, Mizo, Bodo, Khasi, यानी कि यहाँ पर जो है भाषा शिक्षक की vacancy बिल्कुल जारी की गई है। नेपाली, गारो, टीजीटी में कंप्यूटर साइंस की vacancy है, म्यूजिक टीचर्स की, आर्ट टीचर की, librarian, physical education male, physical education female teacher की, उसके बाद फीमेल स्टाफ नर्स की vacancy है और काउंसलर की vacancy है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं तीस विषयों में vacancy है और साथ में फीमेल स्टाफ नर्स और काउंसलर की vacancy है। यहां पर देखें फीस जो है केवल काउंसलर की पोस्ट के लिए फीस है, बाकी किसी के लिए कोई फीस नहीं है। No application fee is required for other post. ठीक है, कोई भी फीस नहीं है किसी भी पोस्ट के लिए। काउंसलर की पोस्ट के लिए केवल फीस रखी गई है पांच सौ रुपए, जिसमें एस सी, एस टी और फिजिकल हैंडीकैप्ड कैंडिडेट की तो नील है, जीरो है। ठीक है, बाकी जो कैटेगरी है उनकी 500 है केवल काउंसलर के लिए, कोई फीस नहीं है, ये आप ध्यान में रखें। APPLY आज से ही कर सकते हैं, 15 मई 2024 से लेकर 22 मई 2024 तक। सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, कैसे APPLY करना है, अंत तक वीडियो देखिएगा तभी सारी चीजें समझ में आ सकेंगी। यदि आप अधूरा देखेंगे तो किसी काम का नहीं होगा। सब्जेक्ट यदि आपका है तो बिल्कुल अंत तक देखिए, यदि सब्जेक्ट ही नहीं है तो कोई फायदा नहीं है लास्ट तक वीडियो देखने का। ठीक है, पीजीटी में जो है 42,250 पर मंथ सैलरी है। वैसे मैंने थंबनेल में शो कर ही दिया था, लेकिन दोबारा से आप जो है इसमें नोटिफिकेशन में देख लें। टीजीटी और इसके अलावा भी कई पोस्ट हैं, thousand six hundred twenty five per month, female staff nurse की forty thousand six hundred twenty five per month, counsellor की forty four thousand nine hundred per month. ठीक है, अब देख लेते हैं vacancy जो है कहाँ से रिलीज की गई है। तो ये vacancy आई है, देखिए 14 मई 2024, बिल्कुल नया विज्ञापन है। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि नवोदय विद्यालय समिति, इसमें कॉन्टैक्ट अस में जो रीजनल ऑफिसेज हैं इसके अंतर्गत जो है हर रीजन से जो है vacancy जारी की गई, उसके अंदर जो है जितने भी स्टेट आते हैं बिल्कुल फॉर्म APPLY कर सकते हैं। तो धीरे-धीरे करके जो है जितने भी रीजन से लगातार आ रही है vacancy, तो मैं वीडियो कवर कर ही देती हूँ। अभी जयपुर रीजन से नहीं आई है, लखनऊ रीजन से नहीं आई है, शिलोंग रीजन से vacancy आई है। तो यहाँ पर वेबसाइट का लिंक है, इस पर क्लिक करेंगे। इसमें जो है मेघालय, असम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम, त्रिपुरा और सिक्किम, ठीक है, तो ये पूरे 8 राज्यों से ये vacancy है। पीजीटी में यदि आप APPLY करना चाहेंगे जिस भी सब्जेक्ट में, तो पोस्ट ग्रेजुएट आपका 50% मार्क्स के साथ में, साथ में जो है बीएड आपका जरूरी है। जिन्होंने बीए बीएड किया है, बीएससी बीएड किया है, तो उनको अलग से जो है वो बीएड की डिग्री जो है रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। और हिंदी इंग्लिश मीडियम दोनों में पढ़ाना रहेगा। पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए एमएससी या एमसीए, एमई या एमटेक कंप्यूटर साइंस या आईटी से, इसमें पीजीटी कंप्यूटर साइंस में बीएड की डिग्री बिल्कुल मांगी गई है। केंद्रीय विद्यालय में पीजीटी कंप्यूटर साइंस में बीएड नहीं मांगा जाता, लेकिन यहाँ पर जो है मांग रहे हैं। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए जो मेल और फीमेल दोनों की vacancy है, तो इसमें जो है मास्टर डिग्री मांगी गई है, यानी एमपीएड आपका होना चाहिए। टीजीटी के लिए अगर आप APPLY करना चाहेंगे तो आपके स्नातक में ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स और बीएड की degree, C TET paper 2 qualify होना चाहिए, ठीक है। और हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में पढ़ाना रहेगा। नवोदय विद्यालय जो है जहां पर Hindi medium candidate, English medium candidate दोनों ही APPLY कर सकते हैं। तो सब्जेक्ट आपको बता ही दिए हैं। टीजीटी सोशल साइंस में कॉम्बिनेशन देख लें आप कि ग्रेजुएशन में हिस्ट्री के साथ में geography, इकोनॉमिक्स या पॉलिटिकल साइंस हो, या geography के साथ में हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस हो, ठीक है। और अगर आपने जो है हिस्ट्री या geography should have in studies for all 3 year in the graduation, तो भी APPLY कर सकते हैं। बीए ऑनर्स डिग्री वाले भी APPLY कर सकते हैं। यहाँ पर जो लास्ट लाइन में देखें, जिन्होंने इकोनॉमिक्स या पॉलिटिकल साइंस में किया है बीए ऑनर्स, तो वो टीजीटी एसएसटी के लिए APPLY नहीं कर सकते। इसके अलावा हिस्ट्री में किया है या फिर हिस्ट्री के साथ में अगर आपने geography में किया है, इकोनॉमिक्स में किया है, पॉलिटिकल साइंस में किया है तो आप एलिजिबल रहेंगे। लैंग्वेज टीचर की जो vacancy है तो आपने जो है डिग्री कोर्स किया हो, यानी तीनों साल स्नातक में आपने ये लैंग्वेज पढ़ी हो, सी टेट क्वालिफाई होने चाहिए, बीएड क्वालिफाई, बीएड की डिग्री चाहिए और इंग्लिश हिंदी लैंग्वेज आपका पढ़ाना रहेगा। टीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए कंप्यूटर एप्लीकेशन में बैचलर डिग्री यानी बीसीए, बीई या बीटेक आपका होना चाहिए, ठीक है। बीएड टीजीटी और पीजीटी कंप्यूटर साइंस दोनों के लिए मांग रहे हैं। टीजीटी आर्ट में डिग्री इन फाइन आर्ट या क्राफ्ट, इसमें भी बीएड मांग रहे हैं। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए जो है वीपीएड वाले APPLY कर सकते हैं। टीजीटी म्यूजिक में बैचलर डिग्री इन म्यूजिक और आपका तीन साल का जो है डिग्री हो। लाइब्रेरियन के लिए भी जो है लाइब्रेरी साइंस में आपने डिग्री या ग्रेजुएशन के साथ में एक साल का डिप्लोमा लाइब्रेरी साइंस में हो तो भी APPLY कर सकते हैं। रीजनल लैंग्वेज के रूप में आपने इंग्लिश या हिंदी पढ़ी होनी चाहिए, ठीक है, इसमें वर्किंग नॉलेज आपको होनी चाहिए। फीमेल स्टाफ नर्स में जो है बीएससी ऑनर्स नर्सिंग वाले APPLY कर सकते हैं, regular course in BSc nursing वाले APPLY कर सकते हैं या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग वाले APPLY कर सकते हैं। साथ में जो है दूसरी कंडीशन क्या है इसमें, रजिस्टर्ड एज अ नर्स और nurse midwife with any state nursing council. C option भी जो है इसके लिए है, काफी अच्छी सैलरी है इसकी फीमेल नर्स की। Two and half year experience भी जो है मांगा जा रहा है। काउंसलर के लिए आपने एमए की हो psychology से या एमएससी की हो, साथ में एक साल का डिप्लोमा गाइडेंस एंड काउंसलिंग में होना चाहिए। इसमें अनुभव भी मांगा जा रहा है एक साल का, चाहे वह सेंट्रल गवर्नमेंट का रहा हो आपके पास या स्टेट गवर्नमेंट का या फिर पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, किसी का भी रहा हो, ठीक है। काउंसलर में एज की अगर हम बात करें तो 28 से लेकर 50 वर्ष है। अपर एज लिमिट जो है बाकी और जो भी टीचर्स की vacancy है पीजीटी टीजीटी में तो 50 वर्ष तक के कैंडिडेट APPLY कर सकते हैं। जो नवोदय विद्यालय में पहले पढ़ा चुके हैं या फिर किसी गवर्नमेंट स्कूल के टीचर रहे हैं तो पैंसठ वर्ष तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएँगे। अब सिलेक्शन प्रोसेस कैसे रहेगा? Weightage for educational and other qualification इसके आधार पर रहेगा। जैसे पीजीटी फिजिकल एजुकेशन को छोड़कर जितने भी सब्जेक्ट हैं तो इसमें 40 मार्क्स जो हैं आपके एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्वालिफिकेशन में जो रहे हों आपके सब्जेक्ट में, बीएड में 10 मार्क्स, और अगर आपने इसे हायर क्वालिफिकेशन ली है पीजीटी की पोस्ट के लिए अगर आप APPLY कर रहे हैं, जैसे पीएचडी आपने किया है, एमफिल किया है, एमएड किया है, तो इसके 10 मार्क्स, अगर अनुभव है तो 15 मार्क्स, ठीक है। तो 75 मार्क्स जो है आपके क्वालिफिकेशन के आधार पर। उसके बाद जो है अलग-अलग सब्जेक्ट के लिए रहेगा।
इसी तरीके से टीजीटी में 75 मार्क्स आपके जो है आ, कैसे निकाले जाएँगे, तो क्वालिफिकेशन के जो है आपके 40 मार्क्स यानी स्नातक के, उसके बाद हायर क्वालिफिकेशन है यानी मास्टर डिग्री है तो उसके 10 मार्क्स, बीएड के 5 मार्क्स, सीटेट क्वालिफाई 5 मार्क्स और अनुभव है 15 मार्क्स। तो ऐसे जो है वो 75 मार्क्स जो है वो सभी पोस्ट के लिए रहेंगे, ठीक है। बाकी के जो 25 मार्क्स हैं तो वो देख लेते हैं वो किस तरीके से दिए जाएँगे। हाँ, ये दिया हुआ है पर्सनल इंटरेक्शन यानी कि इंटरव्यू रहेगा पीजीटी और टीजीटी, इसमें लाइब्रेरियन भी जो है इंक्लूड रहेगा। तो पेडागोजी के चार मार्क्स रहेंगे, सब्जेक्ट नॉलेज के चार मार्क्स रहेंगे, चार मार्क्स जो है रीजनल लैंग्वेज के रहेंगे, इंग्लिश के रहेंगे, और रेजिडेंशियल सिस्टम ऑफ स्कूलिंग ये आपसे पूछेंगे, कंप्यूटर का पूछेंगे तीन मार्क्स का, जीके पूछा जाएगा तीन मार्क्स का, ओवरऑल पर्सनैलिटी दो मार्क्स की, एनी अदर एरिया यानी दो मार्क्स जो है वो कुछ भी पूछा जा सकता है। तो 25 मार्क्स जो है इस तरीके से, यानी 75 मार्क्स आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के, बाकी 25 मार्क्स जो है इस तरीके से, ठीक है, इंटरव्यू के ही आधार पर रहेगा। तो परीक्षा तो नहीं होगी। हाउ टू APPLY, कैसे APPLY करना है, तो यहाँ पर जो है आप लोगों को लिंक दिया गया है, इसे जो है आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें, गूगल पे सर्च करना W W W dot T R S C H O O M S dot in, ठीक है। क्योंकि जैसे ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जाते हैं NVS की, तो यहाँ पर जो है शिलोंग की वेबसाइट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नहीं मिलेगा आप लोगों को, फिलहाल अभी नहीं डाला है, लेकिन हाँ डाल देंगे आज शाम तक या फिर आ, कल तक जो है डाल दिया जाएगा। इस पर जो है आप क्लिक करेंगे तो आप लोगों को ये पूरी पीडीएफ फाइल जो है आप लोगों को मिल जाएगी। तो ये पूरी पीडीएफ फाइल है जो कि मैंने आप लोगों को बता दी। और यहाँ पर ये भी देख सकते हैं आप कि किस स्कूल में आप जो है, the candidate have to attend the interview in the following विद्यालय, इन विद्यालयों में जो है आप लोगों का इंटरव्यू रहेगा सब्जेक्ट वाइज, ठीक है। तो सब्जेक्ट वाइज जो है आप देख सकते हैं कि हमारा जो है इंटरव्यू कहाँ पर रहेगा। तो और भी जो है vacancy यानी जयपुर रीजन, लखनऊ रीजन, इन दोनों की रह गई है बस, और चंडीगढ़ रीजन की, शायद चंडीगढ़ रीजन की भी रह गई है। जैसे ही जो है वेबसाइट पर आ जाएगा आप लोगों को बताया जाएगा। जो भी वेट कर रहे हैं वीडियो लगातार देखते रहें। Thank you.